Hello everyone, Welcome to my channel Highway Study Guru आज हम लोग इस वीडियो में सिमेंट का नर्मल कंसिसेंसी या एस्टेंडर कंसिसेंसी टेस्ट कैसे करते हैं कौन से ऐसे फेक्टर हैं जो नर्मल कंसिसेंसी को प्रभावित करते हैं और नर्मल कंसिसेंसी कहते किसे हैं इसके बारे में जानेंगे जो लोग इस चैनल पर पहली बाद आये हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आइकन दवाना ना भूलें पुछलिए वीडियो हम लोग शुरू करते हैं नर्मल कंसिसेंसी या एस्टेंडर कंसिसेंसी का मतलब होता है कि सिमेंट में हम कितना परसेंट पानी मिलाएं जिससे सिमेंट पेस्ट के रूप में त्यार हो जाए और उस पेस्ट को हम जब भीकेट अप्रेटर्स के मोल्ड में फिल करें तो पलंजर का पेंटेशन 5-7 mm दोंदो बटों होना चाहिए तो जितने परसेंट पर सिमेंट में पेंटेशन 5-7 mm आ जाएगा वह हमारा नर्मल कंसिसेंसी का राएगा कुछ ऐसे फेक्टर होते हैं जो नर्मल कंसिसेंसी को प्रभावित करते हैं जैसे वेदर कंडिशन हो गया एक्सेसिव कंपोजिशन ओप सिल्का हो गया और फाइनेस ओव सीमेंट हुआ इसके चलते नर्मल कंसिसेंसी प्रभावित होता है यही रीजन है कि भिन-भिन ब्रांड के सिमेंट का नर्मल कंसिसेंसी अलग अलग आता है अब नर्मल कंसिसेंसी के लिए क्या-क्या आपरेटरस चाहिए तो इसके लिए हमको अस्टॉप वाज चाहिए बिकेट अपरेटरस चाहिए ग्लास प्लेट, गेजिंग टॉइल, बैलेंस एक उरेशी वन ग्राम अब भीकेट अप्रेटर्स का जो मॉल्ड होता है वो ट्रंकेटेड कोनिकल सेप में होता है इसका वाल का थिकनेस मिनमम 4 mm होना चाहिए और इंटर्नल टॉप डाया मॉल्ड का 70 प्लस माइनस 5 mm होता है और बॉटम का डाया 80 प्लस माइनस 5 mm होता है depth या height of mold 40 प्लस माइनस 0.2 mm होता है प्लंजर का डाया 10 प्लस माइनस 0.05 mm होता है और length 50 प्लस माइनस 1 mm होता है और total assembly जिसके चलते हैं वो उस weight से self weight से printed होता है वो weight 300 प्लस 1 ग्राम होता है अब यह बिकेट अप्रेटर्श का 3 dimension दिया हुआ है इसमें यह mold है mold का 80 प्लस माइनस 5 mm है bottom का डाया और top का 70 प्लस माइनस 5 mm height 40 प्लस माइनस 0.2 mm यह glass plate जो होता है इसका thickness 2.5 mm से ज्यादा होना चाहिए और यह graduate इसमें इंडिकेटर दिया हुआ है इंडिकेटर एक एक में में है 0 से 40 तक होता है अब हम जो penetration लेते हैं वह 527 mm from the bottom अगर टॉप से लेते हैं तो 33 to 35 mm होता है अब टेस्टिंग तो स्विडियो जानते हैं कि कैसे हम टेस्ट करें तो सबसे पहले हम 350 ग्राम सिमेंट का सेंपल लेते हैं उसमें यह देखते हैं कि सिमेंट में कोई लम्स नहीं हो अगर लम्स है तो हम हैंट से जब कर देते हैं और उसको बावल या ट्रे में प्लेस कर देते हैं लैब में टेस्टिंग के समय टम्रेचर 27 प्लस माइनस 2 डिग्री सेंटीगेट होना चाहिए लैब की हुमेडिटी 65 प्लस माइनस 5 परसेंट और डिलेटिव नैंटी परसेंट होना चाहिए अब सिमेंट में हम जो वाटर लेते हैं वह पोल्टेबूल या डिस्टिल वाटर होना चाहिए यह प्यूरली एरा राइन ट्राइल मेंतड है इसमें हम अलग-अलग परसेंटेज पर पानी मिक्स करके यह देखते हैं कि हमारा प्रेंटेशन मां 25 to 7 वाटर परसेंट पर या तो सपोर हमने यहां 28 मिक्स करते होना चाहिए और युछ 52 संपल को हम रिजर्च करेंगेर फिर निया सेंपल लेकर टेस्ट करेंगे कि जैसे हम सिमेंट में वाटर मिक्स करते हैं उसी समय हम स्टॉप वाई द्वायार टाइमिंग स्टार्ट करते हैं अब भीकेट अप्रेटर्स के मोल्ड में हम सिमेंट पे सिंपल को भरते हैं भरने के बाद भीकेट अप्रेटर्स में पलंजर को सेट कर देते हैं और सिमेंट के सर्फेस पर लाकर उस पलंजर को छोड़ते हैं वो धीरे-दीरे पेंट्रेट होता है जो पेंट्रेशन होता है उसका हम नोट करते हैं अगर हमारा पेंट्रेशन 527 mm आ गया हम समझेंगे कि 28% नर्मल कंसिस्ट्सी है अगर नहीं आया तो पेंट्रेशन के अंसार हम वाटर कंटेंट को कम या ज्यादा करके फिर दोबारा रिपीट टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि कितने वाटर कंटेंट यानि कितना पर्सेंट वाटर लेने से हमारा प्रेंट्रेशन 527 mm आता है अभी अब्जर्वेशन सीट है इसमें क्या लिखते हैं वेट आप सिमेंट जो हम साड़े 300 ग्राम लेते हैं और पर्सेंटेज बाई वाटर अब का नर्मल कंसिस्टेंसी या एस्टेंडर कंसिस्टेंसी जिस पर्सेंटेज पर 527 mm प्रेंटेशन है वह है थैंक यू पर वाचिंग माई वीडियो मेरा वीडियो अच्छा लागे तो लाइक करें अपने दोस्तों को शेयर करें जाएं